जो ये सेवन नंबर का क्वेश्चन है वो अपने फंक्शन के अलजेब्रा पे डिपेंडेंट क्वेश्चन है। तो देखिएगा कि यहाँ से एफ ऑफ दो फंक्शन है जो कि are to are है, जो कि रियल फंक्शन है, जो कि यहाँ पे फंक्शन है वो एक तो f of x equal to x plus one दिया हुआ है, जी एक्स है जो कि टू एक्स माइनस का थ्री दिया हुआ है। तो फाइंडिंग द एफ यानी सम ऑफ टू फंक्शन, और यहाँ पे देखिएगा कि सब्ट्रैक्शन पूछा हुआ है और इसमें डिवाइड पूछा हुआ है, कहीं ना कहीं अपने को यहाँ पे प्रोडक्ट भी पूछा होगा, ठीक है, जो कि मिस प्रिंट हो चुका है, ठीक है। तो देखते हैं भाई यहाँ पे अब इनको कैसे सोल्व करते हैं, देखिएगा। तो पहले हमें पता है भाई सॉल्यूशन कि हम कि गिवन तो है भाई, एक तो अपने पास देखो फंक्शन है जो कि एफ है जो कि आर से आर है, एंड एक फंक्शन क्या अपना जी एक्स है जो कि कहाँ से है भाई आर से आर के अंदर डिफाइन है। और इसके अंदर देखिएगा कि जो एफ ऑफ एक्स है वो कैसे है, देखिएगा कि वो है एक्स प्लस का वन है, और जो जी एक्स है वो कैसे डिफाइन है, वो अपने पास डिफाइन है भाई टू एक्स माइनस का थ्री, ठीक है। अब देखिएगा पहला क्वेश्चन यहाँ से जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो आप, आपका है एफ ऑफ जी एक्स को फाइंड आउट करना, ठीक है। अब देखो एफ ऑफ प्लस का जी एक्स है, इसको फाइंड आउट करना है, तो हम इसको राइट डाउन कर सकते हैं एफ ऑफ एक्स प्लस का जी एक्स, और यहाँ से देखो जी एक्स कितना होगा, एफ एक्स कितना होगा भाई, एक्स प्लस का वन होगा प्लस यहाँ से टू एक्स माइनस का थ्री होगा, ये दोनों को ऐड कर देंगे। अब यहाँ से देखेंगे तो थ्री एक्स माइनस का टू एक्स होगा, यहाँ तक ठीक है। दूसरी यहाँ पे आया, दूसरा क्या है भाई एफ ऑफ क्या प्रोडक्ट देख लीजिएगा, प्रोडक्ट क्या है एफ ऑफ जी एक्स का प्रोडक्ट क्या होगा ये, तो प्रोडक्ट में हम क्या करते हैं भाई एफ ऑफ एक्स और जी एक्स, ये इसका प्रोडक्ट इक्वल टू क्या लिखेंगे एफ ऑफ और जी एक्स, इनका प्रोडक्ट करेंगे तो एफ एक्स का प्रोडक्ट, तो एफ एक्स कितना है भाई एक्स प्लस का वन है और दूसरा है वो टू एक्स और माइनस का थ्री है, यहाँ तक कितना होगा टू एक्स का स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स और यहाँ से कितना आएगा प्लस का टू एक्स और माइनस का थ्री, और यहाँ से देखो टू एक्स स्क्वायर देखो कितना आएगा माइनस का एक्स और माइनस का थ्री, ये क्या है आंसर है इसका। तो यहाँ से देखो आपके पास देखो प्रोडक्ट आ गया। अब देखिएगा कि क्या चाहिए अपने को, यहाँ पे सब्ट्रैक्शन और चाहिए भाई, इसका क्या चाहिए सब्ट्रैक्शन। तो यहाँ से थर्ड पॉइंट आपका भाई एफ ऑफ माइनस का जी एक्स क्या होगा, ठीक है ये, तो इसको हम क्या लिखेंगे भाई एफ ऑफ माइनस का जी एक्स इक्वल टू क्या आएगा भाई एफ ऑफ एक्स माइनस का जी एक्स। तो यहाँ से एफ एक्स क्या आपका भाई एफ एक्स है आपका भाई एच एक्स प्लस का वन माइनस का, और ये क्या है टू एक्स माइनस का थ्री, तो यहाँ से क्या आएगा एक्स प्लस और माइनस का टू एक्स प्लस का थ्री, यहाँ से कितना आएगा माइनस का एक्स प्लस का फोर, ये तो इनका देखिए सब्ट्रैक्शन आ चुका है। अब डिवाइड में देखते हैं भाई डिवाइड क्या आएगा, ठीक है। तो यहाँ से फोर्थ जो पॉइंट है वो आपका है भाई एफ बाई जी एक्स, तो ये फाइंड आउट करना है भाई एफ ऑफ जी एक्स को क्या लिख सकते हो, इस तरीके से लिख सकते हो भाई, डिवाइड में है तो कैसे लिखेंगे, ऐसे तो लिखेंगे जैसा कि हमने एलजेब्रा ऑफ फंक्शंस पढ़ा था, ठीक है। तो यहाँ से देखो एफ एक्स आपके लिए क्या है भाई एक्स प्लस का वन है, और जी एक्स क्या आपके लिए टू एक्स माइनस का वन होगा, ठीक है। यहाँ पे टू एक्स माइनस का थ्री है भाई, टू एक्स माइनस का थ्री, और यहाँ से देखो एक्स को क्या नहीं होना पड़ेगा, x does not equal to three by two, जैसे ही थ्री बाई टू रखोगे तो नीचे जीरो बन जाएगा जो कि अनडिफाइन होगा।